पहला प्रश्ण चलिए अब इसका उत्तर देखें इसका उत्तर A है चलिए अब इसका हल देखते हैं कि इसका उत्तर A क्यूं है? इस चित्र में A, B, A, C, D, O पर प्रतिछेद कर रहे हैं हमें यहाँ पर दो शीर्शा भीमुक कोणों के युग मिल रहे हैं अंगल A, O, B और अंगल C, O, D और अंगल A, O, D और अंगल C, O, B हमने पढ़ा था कि शीर्शा भीमुक कोणों के युगम आपस में बराबर होते हैं तो हम कह सकते हैं अंगल A, O, B बराबर है अंगल C, O, D के और अंगल A, O, D बराबर है अंगल C, O, D के इसलिए x 60 degree होगा और y 120 degree होगा